जो स्टार्टिंग से क्लास ज्वाइन करेंगे उनके लिए ये अपॉर्चुनिटी है कि वो दो माह की फीस जमा करवाएंगे और अगले दो माह जो ना उनके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट होंगे। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, चौदह सौ उनतीस कोड बिजनेस मैथ की अगर आप लोग तैयारी करना चाहते हैं तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बनी हुई है। आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोग कैसे कम फीस के साथ ऑनलाइन क्लासेस ज्वाइन कर सकते हैं, टाइमिंग क्या है और कैसे क्लास लेनी है, ये सारी इन्फॉर्मेशन आज की वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा। आप लोगों ने वीडियो को एंड तक देखना है। अगर आप लोगों ने बिजनेस मैथ की तैयारी हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ करनी है तो आप लोगों ने वीडियो को एंड तक वॉच करना है। तो डियर स्टूडेंट्स, मैं मोहम्मद आसिफ हूं और आप देख रहे हैं Asif Brain Academy। देखिए, सबसे पहले तो हमारी जो कोशिश होती है ना वो ये होती है कि आप लोगों को बिजनेस मैथ के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो करवाए जाएं तमाम चैप्टर्स के। पहले हम स्टार्ट करते हैं चैप्टर नंबर थ्री से, ठीक है, थ्री, फोर, फाइव और सिक्स, ये चार चैप्टर आप लोगों के लिए बहुत ही आसान होते हैं और तमाम स्टूडेंट्स जो है वो आसानी के साथ इसको कर लेते हैं, हंड्रेड परसेंट इसकी तैयारी कर लेते हैं इन चार चैप्टर्स की, इन चार चैप्टर्स की। तो उसके बाद जब आप ये चार चैप्टर कर लेते हैं उसके बाद जो ना हम करते हैं चैप्टर नंबर नाइन। ये चैप्टर नंबर नाइन मैं उस इसलिए बाद में करवाता हूँ ताकि ये जो चार चैप्टर हैं ये आप लोगों की ग्रिप हो जाएगी और आपकी जो मेरे साथ इंटरेक्शन है वो भी बढ़ जाएगी और आप लोगों को मेरी ज़्यादा समझ आना शुरू हो जाएगी। तो इसलिए हमने चैप्टर नंबर नाइन को थोड़ा सा पीछे रखा हुआ है, मतलब कि इन चार चैप्टर्स के बाद हम चैप्टर नंबर नाइन करवाते हैं। अब चैप्टर नंबर नाइन क्यों इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इस पर मैं जोर क्यों देता हूँ, वो इसलिए देता हूँ कि इसमें से कम अज़ कम पेपर में तीस से चालीस नंबर का पेपर जो है ना, क्वेश्चन जो है ना, वो इसी में से आते हैं, चैप्टर नंबर नाइन में से। तो डियर स्टूडेंट्स, आप लोग बेशक मैथ में वीक हैं इसलिए हमारी क्लास ब्रेन अकेडमी को, Asif Brain Academy को ज्वाइन कर रहे हैं। तो याद रखना है आप लोगों ने पहले ये चार चैप्टर करने हैं, इस पर अच्छे तरीके से फोकस करना है। जब आप, आप लोगों को ये आ जाएंगे ना तो फिर जाके आप लोगों को चैप्टर नंबर नाइन थोड़ा सा आसान लगेगा, आप मुझको समझ सकेंगे। चैप्टर नंबर नाइन जो है ना याद रखना है ये डियर स्टूडेंट्स, ये यूनिवर्सिटी लेवल की का एक चैप्टर है, ठीक है। इसमें बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स हैं जो यूनिवर्सिटी लेवल के हैं जो कि एफएससी में भी नहीं करवाई जाती हैं। तो इसलिए आप लोगों ने इस चा-, इस सारे चैप्टर को आप लोगों ने फोकस करना है। और फोकस क्यों करना है, क्योंकि इसमें से तीस से चालीस नंबर का, इवन के जो एक पेपर ऐसा भी आया था जिसमें सेवेंटी से एटी मार्क्स का पेपर सिर्फ एक चैप्टर में से इसी में से आया था। तो आप लोगों ने इसकी इंपॉर्टेंस को समझना है और इस पर फोकस करना है कि आप लोगों ने ज़्यादा से ज़्यादा इसके क्वेश्चंस करने हैं। तमाम पास पेपर्स आपने उठाने हैं, उसमें से इसके जो क्वेश्चंस हैं वो आप लोगों ने करने हैं, ठीक है, ताकि कोई भी क्वेश्चन आ जाए चैप्टर नंबर नाइन में से तो आप लोग आसानी के साथ उसको अटेम्प्ट कर सकें। तो ये साथ ही साथ मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि इंपॉर्टेंस क्या है चैप्टर नंबर नाइन की। अगर तो आप लोग ये चार चैप्टर, चैप्टर नंबर थ्री, फोर, फाइव और सिक्स और चैप्टर नंबर नाइन पांचवा ये चैप्टर है, ठीक है, तो ये टोटल पांच चैप्टर अगर आप कर लेते हैं तो आपकी हंड्रेड परसेंट आपका हंड्रेड परसेंट पेपर तैयार हो जाएगा, आप हंड्रेड परसेंट पेपर सोल्व कर सकते हैं। ये सिर्फ पांच चैप्टर, टोटल नाइन चैप्टर है ना, तो उसमें से ये पांच चैप्टर अगर आप लोग कर लेते हैं ना तो आप लोगों की हंड्रेड परसेंट तैयारी हो जाती है। ठीक है, आप लोग आसानी के साथ आठ में से पांच क्वेश्चन अटैम्प्ट कर लेते हैं, कोई इशू नहीं होगा, आप लोगों की तैयारी हो जाएगी। तो पहले तो मैं ये पांच चैप्टर फोकस करूंगा, फिर उसके बाद जब रिवीजन होती है तो रिवीजन में मैं आप लोगों को चैप्टर नंबर थ्री, फोर, फाइव, सिक्स और नाइन तो करवाएंगे करवाऊंगा ही, लेकिन साथ ही साथ हम चैप्टर नंबर वन और टू भी करेंगे। ठीक है, उसको भी हम डिटेल से देखेंगे। याद रखना है चैप्टर नंबर नाइन जो है ना, इस पे एक महीना पूरा लग जाता है। ठीक है, इसको कम से कम बीस से पच्चीस दिन या तीस दिन लग जाते हैं, इसको डिटेल से हमने करना होता है और छोटी छोटी चीज़ें हमने करवानी होती हैं ताकि स्टूडेंट्स आसानी के साथ इसको समझ लें, क्योंकि आप लोगों को बेसिक लेवल से सारी चीज़ें समझानी होती हैं, तो इस पर अच्छा खासा टाइम लग जाता है। बहुत सारे स्टूडेंट्स का ये ख्याल होता है कि सर हम चैप्टर नंबर सेवन और एट याद रखना है, चैप्टर नंबर सेवन और एट के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं करवाता हूँ, सारे चैप्टर ये नहीं करवाता क्योंकि काफ़ी लेंथी चैप्टर्स हैं ये वाले, और आप लोगों को अगर मैं ये करवाऊँ भी तो एक क्वेश्चन एक क्लास में बड़ी मुश्किल से होता है, काफ़ी लेंथी क्वेश्चन होते हैं चैप्टर नंबर सेवन और एट के। जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि इसे में इसमें जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो मैं आप लोगों को जरूर करवाता हूँ। असाइनमेंट वाले क्वेश्चन जो है वो मैं लाजमी करवाता हूँ, पास पेपर में जो क्वेश्चन आए हुए हैं वो मैं लाजमी करवाता हूँ चैप्टर नंबर सेवन और एट में से जो आए हुए हैं, और मोस्टली उसमें से आ भी जाते हैं। ठीक है, तो आप लोगों ने इसको याद रखना है। और चैप्टर वन और टू मैं लाजमी करवाता हूँ, अच्छे तरीके से करवाता हूँ, आसान है, मुश्किल नहीं है। बहुत सारे क्वेश्चन उसमें आसान होते हैं जो कि आसानी से स्टूडेंट्स कर लेते हैं, लेकिन उसको थोड़ा सा ब्रीकली आप लोगों को देखना पड़ेगा, समझना पड़ेगा। ठीक है, तभी जाके आप लोगों जो है क्वेश्चन को आसानी से समझ पाएंगे और उसको हल कर पाएंगे। ठीक है, तो पहले तो आप लोगों को मैंने कहा है कि फोकस करना है चैप्टर थ्री, फोर, फाइव, सिक्स और नाइन पे, उसके बाद बाकी चैप्टर्स पे आपने फोकस करना है। ठीक है, ताकि आप लोगों के पास अपॉर्चुनिटी आ जाए, ताकि आप लोगों के पास एक एक्स्ट्रा क्वेश्चन आ जाए। आठ में से छः क्वेश्चन आप लोगों को कम से कम लाजमी आना चाहिए, ताकि आप लोगों के पास एक क्वेश्चन की चॉइस हो। ठीक है, कि ये अगर आप लोगों को लगे कि ये वाला क्वेश्चन मुझे अच्छा नहीं लगता या हंड्रेड परसेंट सही नहीं हो सकता, तो आप लोगों के पास फिर चॉइस होती है कि आप छः में से आठ में से पाँच क्वेश्चन तो आप आसानी के साथ हंड्रेड परसेंट सही सोल्व कर सकते हैं। और मेरे पास ऐसे स्टूडेंट्स भी हैं जिन्होंने 95, 97 मार्क्स भी लिए हुए हैं इस बिजनेस मैथ में से। ठीक है, तो स्टूडेंट्स की अपनी अपनी एफर्ट होती है। कुछ स्टूडेंट्स जो ना वो आ, करते हैं, ज्वाइन क्लासेस लेते हैं, लेकिन उस तरीके से वो नहीं करते, डेली बेस पे काम नहीं करते। आप लोगों ने अगर क्लास ज्वाइन करनी है तो डेली बेस पे आप लोगों को काम करना पड़ेगा, जो थोड़ा थोड़ा मिलेगा आप लोगों को वो कोई मुश्किल नहीं है। आप अगर डेली बेस पे एक घंटा डेढ़ घंटा निकाल लेते हैं ना तो आप लोगों के लिए कोई मुश्किल है ही नहीं, आसानी के साथ आप लोग इसको समझ लेंगे, कर लेंगे, ठीक है। ये तो सारा तरीका का मैंने आप लोगों को बता दिया कि हमने कैसे करना है, कौन कौन से चैप्टर्स करने हैं, ठीक है। अब रही बात कि क्लास जो ना वो किसके ज़रिए होगी, कैसे होगी। देखिए क्लास लेने के लिए हमने एक एप्लीकेशन यूज़ करनी होती है, एक ऐप यूज़ करनी होती है, उसका नाम है जूम ऐप। आप लोग क्या करेंगे, आप लोग अपने मोबाइल पे जाएंगे, प्ले प्ले स्टोर को ओपन करना है और वहां पे आप लोगों ने सर्च करना है जूम वर्क प्लेस। जूम वर्क प्लेस के नाम से एक एप्लीकेशन है, उसको आपने डाउनलोड करना है, जस्ट डाउनलोड करना है, ठीक है। और आप लोगों ने इसको छेड़छाड़ नहीं करनी, सिर्फ आप लोगों ने डाउनलोड करना है बस। जब आप डाउनलोड कर लेंगे तो उसके बाद आप लोगों ने आप लोगों ने अपनी फ़ी जमा करवानी है ऑनलाइन क्लास के लिए। अब ये जो फ़ी है, फ़ी जो ना आप लोगों के लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। आप लोग सिर्फ क्या करेंगे, चार माह आप लोगों ने अकेडमी पढ़नी है। अभी आप लोगों की चार माह से ज़्यादा टाइम पड़ा हुआ है, तो आप लोगों ने चार माह की अकेडमी पढ़नी है और आप लोगों के लिए अपॉर्चुनिटी ये है कि आप दो माह की फ़ीस जमा करवाएंगे, दो माह की फ़ीस जमा करवाएंगे, दो माह आप लोगों के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट होगा। लेकिन ये उन तमाम स्टूडेंट्स के लिए होगा जो स्टार्टिंग से क्लास ज्वाइन करेंगे। जो स्टार्टिंग से क्लास ज्वाइन करेंगे उनके लिए ये अपॉर्चुनिटी है कि वो दो माह की फीस जमा करवाएंगे और अगले दो माह जो ना उनके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट होंगे। दो माह बन जाए या अढ़ाई माह बन जाए, उनसे मैं फीस ये नहीं लूँगा। अब बात आती है कि एक माह की फ़ी कितनी है। एक माह की जो फ़ी है वो हमारी पच्चीस सौ रुपये है। पच्चीस सौ रुपये एक माह की फ़ी है। आप लोगों ने पहले मंथ की फ़ी एडवांस में जमा करवानी है, दूसरे मंथ की फ़ी आप लोग पाँच दिन, सात दिन, दस दिन लेट भी हो सकते हैं, कोई इशू नहीं है। लेकिन फर्स्ट मंथ की जो फ़ी है वो आपको एडवांस में जमा करवानी पड़ेगी, ठीक है। फर्स्ट मंथ की आपको फ़ी एडवांस में जमा करवानी पड़ेगी और सेकंड मंथ की आप एक दो दिन, सात दिन, दस दिन आगे पीछे हो सकते हैं, स्टूडेंट्स की अपनी मजबूरियां भी होती हैं। उसके बाद आप लोगों को तीसरे चौथे महीने की आपको फ़ी जमा नहीं करवानी पड़ेगी। और ये इससे बड़ी अपॉर्चुनिटी आप लोगों को कहीं पे भी नहीं मिलेगी, पूरे पाकिस्तान में भी नहीं मिलेगी, कहीं पे भी आप लोगों को इस तरह की अपॉर्चुनिटी नहीं मिलेगी। अगर आप लोग इस अपॉर्चुनिटी से फ़ायदा उठाना है तो आप लोगों ने देर नहीं करनी। अभी जो ना आप लोगों ने हमारे व्हाट्सएप नंबर zero three zero three six nine four double zero one six, जो कि आप लोगों को स्क्रीन पे स्क्रीन पे भी शो हो रहा है, उस पर आप लोगों ने कॉन्टैक्ट करना है व्हाट्सएप पे और अपनी फ़ी आपने जमा करवानी है इसी नंबर पे zero three zero three six nine four double zero one six. आपने इसी नंबर पे फ़ी जमा करवानी है पच्चीस सौ रुपये। इजी पैसा कर लीजिए, जैज़ कैश दोनों अकाउंट बने हुए हैं मोहम्मद आसिफ के नाम से। तो आप लोगों ने अपनी फ़ी जमा करवानी है और मुझे उसका स्क्रीनशॉट सेंड करना है, तो आप लोगों की फ़ी जमा हो जाएगी। आप लोगों को मैं व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन कर लूँगा और व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन करने के बाद आप क्या होगा, आप लोगों की जो क्लास है वो हम एक तारीख से स्टार्ट कर लेंगे। फर्स्ट डेट से हम क्लास का आगाज़ कर रहे हैं, तो आप लोग फर्स्ट डेट से क्लास ले सकेंगे, ठीक है। तो हम लोग पहले सात दिन, चलिए हम ऐसा कर लेते हैं, पहले दस दिन, ये जो पहले दस दिन है इसमें आप लोग जो भी स्टूडेंट आएगा उसके लिए हम ये अपॉर्चुनिटी दे रहे हैं कि आप लोग चार माह में चार माह पढ़ेंगे, लेकिन उसकी जो फ़ी है वो आप सिर्फ दो माह की जमा करवाएंगे। ये पहले दस दिन के लिए है, ठीक है। उसके बाद जो स्टूडेंट्स आएंगे उनके लिए फिर ये अपॉर्चुनिटी नहीं होगी। तो जो स्टूडेंट्स जो है ना आप लोग पढ़ना चाहते हैं, बिजनेस मैथ की तैयारी करना चाहते हैं, ठीक है, वो भी एक बेहतरीन एक्सपीरियंस टीचर के साथ। और वैसे भी आप लोगों को पता है कि हमारे जो गेस्ट पेपर होते हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी स्टूडेंट्स जो ना, आप किसी भी स्टूडेंट से पूछ लें जो ऑनलाइन पढ़ते रहे हैं या यूट्यूब पे हमारी वीडियोस देखते हैं तो उनसे पूछें, वो आप लोगों को बताएंगे कि गेस्ट पेपर हमारे किस तरह के होते हैं। तो आप लोगों की तैयारी हो जाएगी, ठीक है। गेस्ट पेपर भी उसी वक्त स्टूडेंट्स को समझ आते हैं जब उन्होंने कुछ ना कुछ किया होता है, समझ आती है तो, ठीक है। तो आप लोगों ने क्लास ज्वाइन करनी है, सिर्फ दो माह की फ़ीस के पे करने के साथ आप लोग चार माह से साढ़े चार माह क्लासेस ज्वाइन करेंगे। तो ये आप लोगों के लिए अपॉर्चुनिटी है उन तमाम स्टूडेंट्स के लिए जो पहले दस दिन अगले महीने की दस तारीख से पहले पहले जो क्लास ज्वाइन करेंगे, ठीक है, उनके लिए ये अपॉर्चुनिटी। उसके बाद जो लेट आने वाले स्टूडेंट्स हैं उनके लिए अपॉर्चुनिटी नहीं होगी, ठीक है। लिहाजा लिहाजा जो स्टूडेंट सिर्फ दो माह की फ़ी पे करके अगले चार माह जो ना वो पढ़ना चाहते हैं, चार माह पढ़ना चाहते हैं, तो आप लोग इस अपॉर्चुनिटी से फ़ायदा उठाएं, ठीक है, अपनी फ़ी जमा करवाएं और हमारी क्लासेस को ज्वाइन करें। तो क्लास का जो टाइम है वो रात का होता है, साढ़े सात बजे हमारी क्लास होती है, ऑनलाइन क्लास होती है, जूम ऐप के ज़रिए क्लास होती है। अब आपके माइंड में आ रहा होगा हम क्लास ज्वाइन कैसे करेंगे। तो क्लास ज्वाइन करने के लिए आप लोगों ने एक आसान सा काम करना है, जो व्हाट्सएप ग्रुप आप ज्वाइन करेंगे वहां पे आप लोगों को लिंक मिलेगा, उस लिंक के ऊपर आपने जस्ट क्लिक करना है, लिंक के ऊपर क्लिक करना है, आपकी क्लास ज्वाइन हो जाएगी, ठीक है। बाकी सारा काम मेरा है, मैं आप लोगों को अप्रूवल दूंगा, सारा कुछ वो मेरा काम है, आप लोगों ने सिर्फ क्लिक करना है, आप लोगों की क्लास ज्वाइन हो जाएगी। उम्मीद करता हूं कि आज की वीडियो आप लोगों के लिए इंटरेस्टिंग लगी होगी, आप लोगों को पसंद आएगी और ये अपॉर्चुनिटी आप लोगों के लिए बहुत बड़ी है। उम्मीद है कि आप लोग ज़रूर इसका फ़ायदा उठाएंगे। मिलते हैं ऑनलाइन क्लास में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।